आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी पिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें NFT के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए 1. लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए NFT के मुकाबले 3. जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए NFT के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share निफ्टी से better है या नहीं जानी कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को 1.00.000 रुपए इस share में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस share में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए 1.1.2020 के दिन इफ्टी 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता Third point Share ने जीता Overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा थेंक यू